जो आपका होमवर्क है आईपी एड्रेस जितना आपने पढ़ा है उसके ऊपर पहला क्वेश्चन ये है 129.0.0.0/16 और आपने क्रिएट करने हैं 17 सबनेट, स्टार्टिंग के 2-3 निकाल के दिखाने। फिर आपने पता लगाना है NID का, BID, first valid IP, last valid IP and valid IP की रेंज क्या होगी। क्वेश्चन नंबर 2 है 179 189 9.0/24, 179 189 10.0/24, 179 189 11.0/24। आपने फाइंड आउट करना है कि इसकी समरी NID क्या होगी। क्वेश्चन नंबर 3 नोट हो गया 2।
जी सर।
जो लोग दिखाना चाहें होमवर्क करके मर्जी है, जो ना दिखाना चाहें उनकी मर्जी है। जो आप लोग बच्चे नहीं रहे हो, I am not forcing to anybody. कोई जो करेगा अपने अच्छे के लिए ही करेगा, क्योंकि इंटरव्यू प्रिपरेशन आपको करवाई जाती है हर एक यूनिट के बाद, बाकी आपकी मर्जी है, आप ना चाहें करना। स्टेप ना क्वेश्चन नंबर 3 पे आ जाए, नोट हो गया 2 ना। क्वेश्चन नंबर 3 है, यहां पर एक पीसी है ए, दूसरा पीसी है बी। इन दोनों पीसी को कनेक्ट कर दिया गया है और यहाँ पर एक आईपी है 199.10.20.33/27 और यहाँ पर है 199.10.20.34/30। इसकी मास्किंग अलग है। क्वेश्चन ये है कि ए मशीन कम्युनिकेट करेगी बी से या ए मशीन बी से कम्युनिकेट नहीं करेगी, कौन सी बात सही है? Which is the right statement कौन सा है? ये राइट स्टेटमेंट है या बी राइट स्टेटमेंट है? दोनों में से एक होगा। जो भी आप आंसर देंगे उसका हमें वो चाहिए कि भाई इसके पीछे रीज़न क्या है, कम्युनिकेट करती है या नहीं करती है। थर्ड क्वेश्चन नोट हो गया। Question number 4, range of private IP address. ये टॉपिक मैंने जानबूझकर नहीं पढ़ाया है। चेक करें इंटरनेट के ऊपर, किताबों के ऊपर क्या होता है, ताकि थोड़ा एफर्ट्स आप भी लगाएं, सर्चिंग करना आपको आना चाहिए। वैसे 3 लाइनें हमें लिख देंगे अभी। Range of the private IP address, private IP address की रेंज क्या होती है। Question number 5, R1, R2, R3, ये 3 रूटर्स हैं जो किसी एक ऑर्गेनाइजेशन के भी हो सकते हैं, डिफरेंट के भी हो सकते हैं। आपको डिजाइनिंग का काम दिया गया है। 2 आईपी एड्रेस की रिक्वायरमेंट्स यहाँ पर है, 2 आईपी एड्रेस की रिक्वायरमेंट यहाँ पर है, 2 आईपी एड्रेस की रिक्वायरमेंट्स यहाँ पर है। R2 का जो लाइन है उसके 2 लाइन है R2 के, एक पर 9 आईपी की ज़रूरत है, एक पर 5 IPs की ज़रूरत है। R1 के लाइन पर हमें 51 आईपी एड्रेस चाहिए और R3 के लाइन पर हमें 29 आईपी चाहिए। जो नंबर आपको डिजाइनिंग करने के लिए दिया गया है that is 200 100 50.0/24। कौन सा सबनेट कहां पर आएगा, उसकी मास्किंग क्या होगी, ये आपने करना है।
चलें आगे, सबका हो गया।
जी sir.
6 questions. Calculate supernet ID. 199 1.2.0/24, 199 2.3.0/24, 199 3.4.0/24, जिसकी आपने सुपरनेट आईडी कैलकुलेट करनी है। चला जाएगा, नोट कर लिया सबने। Question number 7, how many valid IP address present in the following network IDs? 212.19.82.0/28, 179.188.0.0/21, 10.11.12.0/22, 1.2.3.0/16, 27 39 42.0/23। चला जाए आगे। Question number 8, how many valid IP address belongs to 197, 182, 165.0.64, not 0, 64 oblique 26, 197, 182, 165, 69, 197, 128, 156, 69, 197, 182, 165, 129, 197, 182, 165, 131। ये चार नंबर दे रखी हैं, कौन सा नंबर 64/26 में लाई करता है?
C C 128, 165.
वो घर जाके देखना क्या करता है, क्यों करता है। चलें आगे भाई। Question number 9, R1 R2, E0, let's say F0, 199.10.20.33/27, 199.10.20.65/27, 199.10.20.5/30, 199.10.20.6/30, 199.10.20.129/26, 199.10.20.190/26। Question ये है, host A can not communicate with host B. Host A B से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा है, कम्युनिकेट करना चाहिए था। जो इशू है रिलेटेड टू आईपी एड्रेस, क्या करना है आपने? आपने फाइंड आउट करना है उस issue related to IP address. आप देखेंगे आप कहाँ पे आईपी एड्रेस में गलती हो रही है। जितने भी क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आपको नहीं पढ़ाए गए, सब कुछ आपको पढ़ाया गया। इस डायग्राम में कहीं आईपी एड्रेसिंग के अंदर गलती है। बताया ये गया था जब भी दो डिवाइस आपस में बातचीत करेंगी उनका सबनेट आईडी सेम होना चाहिए, एक ही सबनेट्स के अंदर होने चाहिए। तो ये आपने फाइंड आउट करना है। Last question, Find out NID, BID, first valid IP, last valid IP, block size, subnet mask, next network ID and valid IP range for each for the following. पहला है आपके पास 12.24.36.48/21। Question B 4.3.2.1 oblique 10। तीसरा क्वेश्चन 223, 191, 126, 1/20। चौथा क्वेश्चन 3.3.3.3/3।
तो सबनेट मास्क से पहले क्या लिखा है?
हाँ जी,
सबनेट मास्क से पहले क्या लिखा है?
क्या हुआ?
सबनेट मास्क से पहले क्या लिखा है?
तो ये क्वेश्चंस आपने करने हैं। कोई अगर दिखाने का इच्छुक है करके मोस्ट welcome, दिखा सकते हो, बाकी आप अपने पास ही रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कल एक डॉक्यूमेंट आपको दिया गया था, वो डॉक्यूमेंट हर एक के पास होगा, उसको रीड आउट करें, उसका डिस्कशन हम करने जा रहे हैं 5 मिनट के अंदर तक हम सेटअप कर लें सारा।